जय श्री कृष्णा, हर हर Mahadev. Namo Astro चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ कि कौन सी कुंडली सही है। देखिए दोस्तों, हम जब भी हमारी कुंडली का विश्लेषण करते हैं तो हमें काफ़ी सारी कुंडलियाँ नज़र आती है और अगर आपने नोटिस किया हो तो न्यूज़पेपर्स में भी काफ़ी बार अलग अलग राशि के लिए अलग अलग डेट ऑफ बर्थ बताया जाता है। तो यहाँ काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाता है कि हमारी कौन सी राशि सही है, हमें क्या फॉलो करना है। तो आज मैं ये सारी डाउट्स को क्लियर करने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन कहाँ क्रिएट होता है। हम स्पेशली जब फेसबुक वगैरह एक्सेस करते हैं या कोई भी ऑनलाइन साइट पे जाते हैं, वहाँ कुंडली रिलेटेड हमें लिंक मिलता है, हम वहाँ पे चेक करने की कोशिश करते हैं। सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन वहाँ होता है। और डेफिनेटली हम जो खुद ज्योतिष से कुंडली बनवा के लाते हैं उसमें भी काफ़ी सारी कुंडली हमें देखने मिलती है। तो वहाँ भी एक क्वेश्चन अराइज होता है कि कौन सी कुंडली देखें। तो पहले क्वेश्चन का आंसर है कि हमने ऑनलाइन कहीं भी हमने डिटेल्स डाल दी, वहाँ से हमें अपना हॉरोस्कोप अपडेट आता है। डेली अलर्ट आप लोग कभी कभी लगा लेते होंगे कि आज ये दिन अच्छा है, ये दिन आपको ये चीज़ से बचना है। वो सबसे बड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करता है। ऑनलाइन हम जब भी अपने डिटेल्स रजिस्टर करते हैं, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, ज़्यादातर या तो इंडियन कंपनी के होंगे तो वो चंद्रमा की राशि फॉलो करेंगे, और वो पर्टिकुलर कंपनी अगर आउट ऑफ इंडिया की होगी तो वो सूर्य कुंडली फॉलो करते हैं। इसमें दोबारा से डिस्प्यूट है कि हमारा जो मेष राशि शुरू होता है वो उनके मेष राशि से मेल नहीं खाता। उनकी मेष राशि थोड़ी आगे चल रही है, हमारी मेष राशि जहाँ स्टार्ट होती है वहाँ से नहीं चल रही। तो मैं कह सकता हूँ कि वेस्टर्न Astrology कम्प्लीटली डिफरेंट है, हम वो फॉलो नहीं करते। अब आ जाते हैं Vedic कुंडली में। ठीक है, वो तो समझ आ गया, ऑनलाइन आपने जो भी डिटेल्स डाले हैं वो नहीं फॉलो करने जब आप ज्योतिष सही तरीके से समझना चाहते हो तो। अब हम Vedic ज्योतिष पे आते हैं, जो रियल ज्योतिष शास्त्र हमारे पूर्वजों ने हमें दिया है। उसमें देखिए काफ़ी सारी कुंडली दिखती है। सबसे पहली कुंडली हमेशा आपको दिखेगी लग्न कुंडली। तो लग्न कुंडली सबसे इंपॉर्टेंट कुंडली होती है, उसी कुंडली से हम बाकी सारे कुंडली बनाते हैं। थोड़ा एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बेसिक स्तर पे समझा देता हूँ। लग्न कुंडली ईस्टर्न हॉरिजॉन में जो पर्टिकुलर राशि आपके जन्म के समय में उदय हो रही थी, जैसे कि सनराइज होता है ईस्टर्न हॉरिजॉन से डेली सुबह, चौबीस घंटे बारह राशि दो दो घंटे के लिए कोई ना कोई राशि ईस्टर्न हॉरिजॉन से उदय होती है। तो आप जब बॉर्न हो रहे थे उस प्लेस पे ईस्टर्न हॉरिजॉन में कौन सी राशि उस टाइम पे आई है, वो आपकी लग्न की राशि है। लग्न की राशि आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब आप आगे बढ़ेंगे तो आपको दूसरी जो चार्ट देखने मिलेगी वो या तो नवमांश की होगी या तो चंद्र कुंडली की होगी।
नवमांश कुंडली कंप्लीटली डिफरेंट वे में काम करती है, उसे हम ज़्यादातर मैरिज के लिए देखते हैं और कुछ स्पेशल केसेस के लिए ज़रूर देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट कुंडली है, बट आज बेसिक वीडियो है तो हम डीपली नहीं जाएंगे। बस जानकारी के तौर पे आपको पता होना चाहिए नवमांश कुंडली को अभी आपको नहीं देखना, वो रियल डिग्निटी बताता है, वो आत्मा के स्तर की चीज़ें बता देता है। तो हम डीपली नहीं जाना चाहते तो उसको हम थोड़ी देर के लिए अलग रख सकते हैं। सेकंड कुंडली जो इंपॉर्टेंट है वो है चंद्र कुंडली। चंद्रमा जिस राशि में विराजमान होते हैं वो हमारी चंद्र कुंडली बन जाती है। आइए समझने की कोशिश करते हैं उसे। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट जो है लग्न कुंडली है। अगर आपने हमारा फर्स्ट वीडियो नहीं देखा होगा लेक्चर वन, तो ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाएगा कैसे हमने लग्न की राशि को सिलेक्ट किया है। अब देखिए, इमेजिन करता हूँ आपकी लग्न कुंडली में आठ नंबर राशि है, तो आठ नंबर की जो राशि है वो वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि आपके लग्न की राशि है। अगर आपकी कुंडली इंग्लिश में हो तो लग्न को हम असेंडेंट भी बोलते हैं। आपके फर्स्ट हाउस में आठ नंबर की राशि है और ऊपर लिखा होगा ए एस सी या फिर लग्न। लग्न की राशि मिल गई है हमें। अब डेफिनेटली बारह घर है, बारह घर में कोई ना कोई राशि और कोई ना कोई प्लैनेट्स होंगे। राशि प्रोग्रेशन आपको पता होगा यहाँ से होता है। तो देखिए, फर्स्ट लेक्चर के मुताबिक मैंने प्रोग्रेशन लगा दिया है। आठ नंबर की राशि यहाँ है तो यहाँ नौ दस ग्यारह बारह एक दो तीन चार पाँच छः सात, हमारा ये कुंडली तैयार हो चुका है। राशि हमें पता चल गया, असेंडेंट राशि है वृश्चिक। अब देखिए, जहाँ भी आपके चंद्रमा विराजमान होंगे वो आपकी मून साइन होगी। अज्यूम कर लीजिए आपका चंद्रमा बारहवें घर में है, ठीक है। जैसे यहाँ असेंडेंट लिखा है, अगर तुला राशि में चंद्रमा लिखा होगा तो जब आप चंद्रमा की कुंडली देखेंगे तो चंद्रमा फर्स्ट हाउस में नजर आएगा। मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, सारी कुंडली इसी एक कुंडली के थ्रू बनाई जाती है। लग्न सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण जो कुंडली है वो आपकी लग्न की कुंडली है। यही आपके सारे लाइफ इवेंट्स हमें बताते हैं। अब हम क्या करते हैं, हम चंद्रमा जिस भी राशि में हो उसको फर्स्ट हाउस में लाके विराजमान करते हैं। तो दूसरी जो कुंडली है सबसे महत्वपूर्ण वो है मून साइन, ठीक है। रूल एकदम सिंपल है, चंद्र कुंडली में हमेशा मून फर्स्ट हाउस में होना ज़रूरी है। एग्जाम्पल के तौर पे आपका मून कर्क राशि में ही था जब आप बॉर्न हुए, तो ईस्टर्न हॉरिजॉन में वृश्चिक लग्न उदय हो चुके थे और उस समय इमेजिन कीजिए कर्क राशि में अगर चंद्रमा होंगे तो यहाँ सात की जगह चार दिखता।
ठीक है। अभी मैंने यहाँ सात लिया है तो यहाँ सात नंबर ही दिखेगा। जहाँ भी आपका चंद्रमा होगा को आपको घुमाना है चार्ट को पूरा, और चंद्रमा को जब तक फर्स्ट हाउस में आप नहीं लाओगे वो चंद्र कुंडली नहीं बनेगी। आपने अगर कभी देखा होगा ज्योतिष की रियल कुंडली, अगर आपने प्रिंटेड कुंडली देखी होगी, बहुत सारी कुंडली मिलेंगी। आज कंफ्यूजन नहीं करना है, आज हम डिटेल में नहीं बात करेंगे सारी कुंडली के बारे में। आज खाली टॉपिक क्लियर करना है कि मेन कुंडली कौन सी है। सबसे जल्दी जो राशि बदलती है वो लग्न की राशि बदलती है। एवरी टू आवर्स में राशि परिवर्तन हो जाता है। ईस्टर्न हॉरिजॉन में दो घंटे से ज़्यादा कोई भी राशि नहीं रहती। पृथ्वी जो स्पीड से घूम रही है तो चौबीस घंटे होते हैं हमारे पास और बारह राशि है। चौबीस घंटे में बारह की बारह राशि का सर्कल ख़त्म हो जाता है। आप गणित लगाएंगे आपको मिल जाएगा कि आपको दो घंटे सभी राशि को देने हैं, तो चौबीस घंटे कंप्लीट हो जाएंगे। बात करें चंद्रमा की, चंद्रमा टू एंड हाफ डेज, ढाई दिन तक एक ही राशि में विराजमान होते हैं। लग्न दो घंटे में बदल जाता है। तो देखिए सबसे फास्ट प्रोग्रेशन आप पाओगे कि राशि का प्रोग्रेशन है। अब जैसे राशि जो है वो दो घंटे से ज़्यादा नहीं रहते, चंद्रमा ढाई दिन एक राशि में विराजमान रहते हैं। तो आप समझने की कोशिश कीजिए। अभी एक बेबी बॉर्न हुआ है, उसका वृश्चिक लग्न है, दो घंटे के अंदर राशि बदलने वाली है। दो घंटे बाद एक बेबी बॉर्न होगा, उसका धनु लग्न होगा और उसके चंद्रमा तुला राशि में ही दिखेंगे, मगर वो शिफ्ट हो जाएंगे। धनु लग्न यहाँ असेंडेंट फर्स्ट हाउस में रहेगा, चंद्रमा शिफ्ट हो जाएगा। तो सबसे तेज बदलने वाली चीज़ जो है वो लग्न की राशि है। फिर दो घंटे बाद कोई बेबी बॉर्न होगा, उसका मकर राशि आएगा लग्न में, चंद्रमा तुला में ही दिखेगा, मगर फर्स्ट हाउस का राशि बदल रहा है। ये फर्स्ट चीज़ है कि लग्न क्यों इंपॉर्टेंट है। लग्न सबसे तेज बदलता है। तो ढाई दिन में कितने सारे बच्चे बॉर्न होंगे? ढाई दिन में सारे बच्चे सेम तरीके के नहीं मिलेंगे आपको, सबके नेचर अलग होंगे। इसीलिए लग्न सबसे महत्वपूर्ण है। Vedic ज्योतिष डिटेलिंग पे काम करता है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल भी देता हूँ। अगर आप वेस्टर्न Astrology फॉलो करें, वो सन साइन को फॉलो करते हैं, मतलब जहाँ भी सन है, अब इमेजिन करते हैं सन जो है, सन अज्यूम कर लीजिए कन्या राशि में है। आपकी कुंडली में अगर सन कन्या राशि में है तो एक कन्या राशि की कुंडली बनेगी, यहाँ सन लिखा होगा और राशि आएगी सिक्स। अब मेरा सवाल है, सूर्यदेव तो तीस दिन एक ही राशि में रहते हैं, तीस दिन में कितने सारे बेबी बॉर्न होंगे? सबका नेचर सेम होगा, सबका लाइफ पैटर्न सेम होगा? बिल्कुल नहीं होगा। तो देखिए वेस्टर्न Astrology तो मैं कभी कंसीडर ही नहीं करता।
स्पेशली जब आप न्यूज़पेपर या इंटरनेट पे आपने डिटेल डाल दी, वो लोग आपको, आप देखिएगा, गौर कीजिएगा, आप सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा कि ये जो राशि बताई जा रही है ये सन साइन पे है या मून साइन पे है। और बहुत कम लोग लग्न के हिसाब से आपको कुछ बताते हैं। ये सिर्फ एस्ट्रोलॉजर्स, रियल ज्योतिष जो जानते हैं वो ही फॉलो करते हैं। बाकी जो सन साइन पे बिलीव करते हैं, सन साइन Astrology में बहुत ही अलग तरीके से काम करता है। वेस्टर्न Astrology अलग है, हम उसकी बात नहीं करने वाले हैं। वेस्टर्न Astrology में लग्न नहीं होता, वो कम्प्लीटली अलग तरीके से काम करता है। और उनकी जो राशि है, हमारी जो मेष राशि का स्टार्टिंग पॉइंट है और उनकी जो मेष राशि का स्टार्टिंग पॉइंट है वो भी डिफरेंट है। वो हम कभी बाद में डिस्कस करेंगे, ट्रॉपिकल और साइडेरियल चार्ट में क्या डिफरेंस है। बट फिलहाल बेसिक जो कन्फ्यूजन दूर करना है इस वीडियो में हमें वो ये है कि कौन सी कुंडली सही है। तो देखिए, सारी कुंडली सही है जो ज्योतिष ने बनाई है, ठीक है। वेस्टर्न Astrology को मैं यहाँ नहीं कंसीडर करता। तीस दिन में सारे बच्चे एक समान नहीं मिलने वाले आपको। परंतु Vedic ज्योतिष में सूर्य कुंडली का महत्व है, वो हम आगे बताएंगे क्या महत्व है। हम सूर्य कुंडली भी देखते हैं। सबसे मेन है लग्न कुंडली। लग्न कुंडली क्यों मेन है वो आप मैं आपको बताता हूँ। लग्न कुंडली बताएगी आपके सारे लाइफ इवेंट्स, आपका नेचर। जो राशि यहाँ है ना, उस राशि के नेचर का बंदा सब सेम ही मिलेंगे आपको। हालांकि लाइफ पैटर्न डिफरेंट होगा। लग्न में ज़रूरी नहीं है जो प्लानिटरी पोजीशन आपकी कुंडली में है दूसरों के भी वही हो। आपके बॉर्न होने के टाइम मून यहाँ है, उनके बॉर्न होने के टाइम शायद मून यहाँ होगा, तो सारी चीज़ें बदलेंगी, मगर एक नेचर होता है बंदे का। वृश्चिक की बात की जाए एग्जाम्पल के तौर पे, बहुत ही एग्रेसिव होते हैं ये लोग, और ये लोग बहुत ही सीक्रेटिव होते हैं। सीक्रेट नॉलेज बहुत होता है इनके पास, इनके पास दोस्तों की सीक्रेट्स बहुत होती है। इनका फिजिक्स ज़्यादातर अच्छा होता है, एक अच्छी बॉडी वाले होते हैं और ज़्यादातर फाइनेंस फील्ड से जुड़े होते हैं वृश्चिक लग्न वाले। देखिए ये ये आपका रियल नेचर है। और सेम तरीके से लग्न चेंज हो जाए तो व्यक्ति का नेचर चेंज हो जाएगा। अज्यूम कर लेते हैं कि अगर तुला लग्न वाला व्यक्ति हो तो वो हर चीज़ को बैलेंस करने की कोशिश करेगा, बट रियलिटी ये है कि उसकी लाइफ में कोई चीज़ बैलेंस नहीं होती। और काफ़ी खुशमिजाज लोग होते हैं तुला राशि के लोग। और वही अगर यहाँ आठ की जगह अज्यूम कर लेते कन्या आ गई हो, कन्या लग्न हो, तो कन्या लग्न वाले जो होते हैं बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं, बहुत ही सोशल होने की कोशिश करते हैं, सभी से अच्छा रहो और झगड़े में ज़्यादा बिलीव नहीं करते। तो अपना अपना नेचर होता है। ये बहुत ही शॉर्ट में मैंने बताया है। लग्न सबसे इम्पोर्टेंट है, ये आपके लाइफ के इवेंट्स बताएगा। और Chandra कुंडली बताएगा कि आप कितने इमोशनल हो, आपकी थिंकिंग प्रोसेस क्या है। देखिए, आपका मन ही आप बनते हो। आप जैसा सोचते हो, जैसा फील करते हो, वैसा ही रिएक्ट करते हो। और आपने जैसा रिएक्ट किया है दुनिया के लिए, आप वैसे ही हो। तो ये जो एनर्जी है वो चंद्रमा की एनर्जी है। चंद्रमा मन का कारक है ज्योतिष में। तो जहाँ चंद्रमा विराजमान है उस घर और राशि का महत्व बहुत ज़्यादा हो जाता है। लग्न के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है चंद्रमा की राशि।
चंद्रमा जिस राशि के जिस नक्षत्र के जिस चरण पे है, अगर आपको नहीं पता चरण कैसे कैलकुलेट करते हैं, हमने पिछले वीडियो में बात की है। तो जिस राशि के जिस नक्षत्र के जिस चरण पे चंद्रमा विराजमान होते हैं, हम उसी के नाम से नामकरण करते हैं। चंद्रमा इतना इम्पोर्टेंट है। अगर चंद्रमा स्ट्रांग है तो इंसान की लाइफ में भले इवेंट कितनी भी दुखदाई हो वो उसे झेल जाता है। और अगर उसकी लग्न में बहुत सारी चीज़ें अच्छी दिख रही हो और चंद्रमा पीड़ित है तो वो व्यक्ति के पास सब होने के बाद भी वो व्यक्ति आपको ज़्यादातर रोता हुआ दिखेगा या परेशान दिखेगा या वो खुद से ही खुश नहीं होगा। ये इतनी इंपॉर्टेंट कुंडली है चंद्र कुंडली। अब देखिए, जैसे चंद्रमा विराजमान है वैसे सूर्यदेव भी विराजमान है। इस एग्जाम्पल के तौर पे जैसे हमने समझा सूर्यदेव कन्या राशि में विराजमान है, तो सूर्यदेव की भी एक कुंडली बनाई जाएगी। सूर्य कुंडली में आप देखेंगे सूर्यदेव फर्स्ट हाउस में विराजमान होंगे। सेम पैटर्न है, जहाँ सूर्यदेव होंगे चार्ट को घुमाइए, जहाँ वो फर्स्ट हाउस में आ जाए और फिर उसको नया कुंडली का नाम देंगे आप सूर्य कुंडली। अब देखिए सूर्य कुंडली किस काम आती है। सूर्य हमारे आत्मा के कारक है। सूर्य का पोजीशन बताएगा कि आप आत्मा के स्तर पे कितना एलिवेटेड हो, कितने एनलाइटेंड हो, आत्मा का डायरेक्शन आपको पता चलेगा। अगर आप ध्यान से समझे, सूर्यदेव एक साल में सेम पोजीशन पे आ जाते हैं। अब जैसे हमने ये कुंडली समझा कि आपके लग्न में आठ नंबर की राशि है, सूर्यदेव छठे राशि में है, तो आपका बर्थडे आप कब बनाते हैं पता है आपको? जब सूर्यदेव सारे राशि में भ्रमण करके वापस सेम पोजीशन पे आ जाए। एग्जाम्पल के तौर पे सूर्यदेव यहाँ सोलह डिग्री में है, हर प्लैनेट एक स्पेसिफिक डिग्री में होते हैं। तो जब सूर्यदेव दोबारा सोलह डिग्री पे आ जाएंगे कन्या राशि के, तब आप अपना जन्मदिन मनाते हो। हर साल पूरा सर्कल लेने के बाद सूर्यदेव वापस उसी जगह पे आ जाते हैं जिसे हम बर्थडे कहते हैं। सूर्य कुंडली हमारे धर्म को दर्शाता है, हमारे आत्मा को, हमारे डायरेक्शन को दर्शाता है, हमारे बर्थ साइकिल को दर्शाता है। तो वो भी एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है Vedic ज्योतिष का। और इनके अलावा भी काफ़ी सारी कुंडलियाँ होती है जिसे हम डिविजनल चार्ट कहते हैं, या तो आप वर्गा कह सकते हैं, जैसे नवमांश, दशांश। अभी हम उस चीज़ पे नहीं आएंगे, ये थोड़ा एडवांस है। तो वो कुंडली हम तभी समझ सकते हैं जब आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपके लग्न कुंडली का नॉलेज आ चुका है। अभी मैं आपसे एक बात शेयर करता हूँ। काफ़ी डिबेट है कि जब हम पंडित जी के पास जाते हैं तो वो चंद्र कुंडली लेते हैं, और हम जब रियल Vedic ज्योतिष के पास जाएंगे तो वो लग्न कुंडली लेते हैं। तो दोनों में डिबेट काफ़ी होती है कि ये सही है, कोई बोलता है ये सही है। देखिए दोनों ज़रूरी है। एक सही ज्योतिषी को पता है कि लग्न का क्या काम है, चंद्रमा का क्या काम है। और मैं आपको बता रहा हूँ, लग्न कुंडली आपकी बॉडी है, बॉडी ही नहीं मिले तो आप इमोशन का क्या करोगे?
इमोशन और आत्मा का कोई महत्वपूर्ण कार्य नहीं बचता। बॉडी लिया है इसीलिए हम आज कुछ बातें कर रहे हैं। अगर मैं ये बॉडी नहीं लेता तो मेरा ये कुंडली ही नहीं बनता या मैं कोई चीज़ के लिए इन्वॉल्व ही नहीं होता। देखिए, नो बॉडी नो डिस्कशन। Lagna बॉडी है, Lagna आपके सारे लाइफ इवेंट्स है। बॉडी के साथ आपके साथ साथ क्या इवेंट्स होने वाले, एक्सीडेंट होने वाले, आप बहुत अच्छे उपाधि में काम करने वाले, आपके बच्चे का खुशी आपको मिलेगा कि नहीं, आपके पास प्रॉपर्टी होंगी कि नहीं, ये बॉडी क्या क्या चीज़ें भोग सकता है, उसका सारा डिसीजन इसी में मिलने वाला है। सिंपल है, नो बॉडी नो मीनिंग। किसी चीज़ का कोई महत्व नहीं रह गया अगर बॉडी नहीं है तो। और बॉडी कौन दे रहा है? Lagna दे रहा है। और बॉडी के अंदर चंद्रमा सारी चीज़ों को ऑपरेट कर रहे हैं। आत्मा जो है सन, वो सिर्फ विराजमान होने का काम करते हैं। ठीक है, तो ये बॉडी है, ये माइंड है और ये आत्मा है, ये सोल है। इस तरीके से आपको कुंडली देखना है। कोई भी कुंडली फिजूल की नहीं होती है ज्योतिष में, अगर आप देखेंगे तो हर एक कुंडली का अपना महत्व है। तो मैं आशा करता हूँ आज की दी गई जानकारी आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बड़ी कन्फ्यूजन है कि कौन सी राशि क्यों मिली है, कौन सी राशि सही है गलत है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ये वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने नमो एस्ट्रो चैनल को, ताकि आने वाले वीडियोस जल्द से जल्द आप तक पहुँच सके। जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।